तो चलिए लास्टली अब इस टॉपिक को फ्री कंसेंट के टॉपिक को खत्म करते हुए हम लोग मिस्टेक के बारे में भी बात कर लेते हैं। मिस्टेक का सिंपल सा मतलब अगर हम हिंदी में समझें तो मिस्टेक का मतलब होता है गलती। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर गई हों, ये भी हो सकता है, ठीक है? तो दो तरीके होते हैं, दो वेज होते हैं जिसमें मिस्टेक हो सकती है। पहला वे हम लोग देखते हैं mistake in the mind of the parties is such that there is no genuine agreement at all offer और एक्सेप्टेंस कोइंसाइड ही नहीं करेगा तो कोई एग्रीमेंट बनता ही नहीं है। तो ये हम कह सकते हैं कि मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। एक टर्म लीगल टर्म मैंने यहाँ पे लिख रखा है नो कंसेंसस एड ईडम इसका मतलब होता है कि माइंड की जो मीटिंग है वो हो ही नहीं। समझिए इस बात को। कंसेंसस एड ईडम का मतलब ये होता है कि माइंड की जो मीटिंग है यहाँ से, या फिर हम ये कह लें कि कंसेंट ही नहीं मिला। दोनों पार्टी एक बात पे राज़ी हुए ही नहीं। तब ये वाली सिचुएशन आ सकती है। अगर ये पूरा स्टेटमेंट हटा करके मैं सिर्फ़ यही लिखती तो भी बात बन सकती थी, लेकिन ये स्टेटमेंट मैंने सिर्फ़ इसलिए लिखा ताकि आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाए। जब ये लीगल टर्म होगा नो कंसेंसस एड ईडम तो इसका मतलब ये है कि दोनों पार्टीज़ का माइंड एक ही चीज़ पे अग्री नहीं किया कि मतलब कि कंसेंट नहीं मिला। हो सकता है किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया हो, लेकिन उस उस कॉन्ट्रैक्ट को खत्म किया जा सकता है कि भाई मिस्टेक हो गई। सेकेंड वे क्या हो सकती है? There may be a genuine sorry there may be a genuine agreement but there may be mistake as to a matter of fact relating to the agreement हो सकता है कि जेन्युइन एग्रीमेंट हुआ हो, लेकिन डील के समय पे ऐसा कुछ हो गया हो कि जिस वजह से वो एग्रीमेंट ना हो पाया हो। इसका एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा एग्जांपल आप समझ सकते हैं। मान लीजिए कि ए ने बी से कहा कि तुम मेरी जो गाय है वो खरीद लो। तो बी ने कहा, ठीक है, वो खरीद लेगा। लेकिन डील के टाइम पे क्या हुआ, उस काउ की जो होती है, गाय की जो होती है, वो डेथ हो जाती है। तो अब इसमें तो दोनों में से किसी की भी गलती नहीं है ना, किसी को नहीं पता था। यहाँ पे क्या हो गया, मैटर मिस्टेक ऑफ़ फैक्ट हो गया, या ये कह लें मैटर ऑफ़ फैक्ट हो गया। अब क्या कर सकते हैं, अब उसकी डेथ हो गई तो यहाँ पे जो है वो डील कैंसिल हो गई। तो ये भी मिस्टेक में ही आता है या फिर मिस्टेक ऑफ़ फैक्ट में आता है। तो दो चीज़ें क्या हो गई, या फिर माइंड ही ना मिला हो, मीटिंग ऑफ़ माइंड ही ना हुई हो, जिसे हम ये भी कह सकते हैं नो कंसेंसस एड ईडम। अगर ये पूरा स्टेटमेंट हटाकर आप सिर्फ़ ये भी लिखना चाहें तो आप ये भी लिख सकते हैं कि भाई आगे आप Explanation आप चाहें तो लिख सकते हैं that there that there was no meeting of minds. तो पहली मिस्टेक इससे हो गई। दूसरी चीज़ मैटर ऑफ़ फैक्ट, कुछ ऐसा हो गया कि जिस उस डील के समय पे कुछ ऐसा हो गया कि हमारी डील कंप्लीट नहीं हो पाई।
यही मतलब होता है मिस्टेक का, ठीक है? तो फ्री कंसेंट का टॉपिक हमने खत्म कर दिया है। मैंने आप लोगों को कॉर्शन के बारे में बता दिया, अनड्यू इन्फ्लुएंस के बारे में बता दिया, फ्रॉड के बारे में बता दिया, मिसरिप्रेजेंटेशन के बारे में बता दिया और मिस्टेक के। यही पांच चीजें होती हैं जो जिनसे अगर कंसेंट इन्फ्लुएंस ना हो तो वो फ्री कंसेंट बन जाता है। तो I hope आप लोगों को पांचों टॉपिक समझ में आ गए होंगे। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और ये भी कि आगे आप लोग कौन से टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं। Thank you so much.